हम डिस्कस करते हैं लिंक्स एंड रिलेशनशिप में एग्रीगेशन को। एग्रीगेशन क्या है? Aggregation, an object may contain a collection of other objects. तो ये समहाउ कंपोजिशन के बहुत ज़्यादा करीब है। तकरीबन सारा कॉन्सेप्ट वही है जो कंपोजिशन का कॉन्सेप्ट है, बस एक माइनर सा फ़र्क है कि यहाँ पर भी एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट को अपने अंदर कंटेन कर रहा है, अपने अंदर नहीं इनफैक्ट बट कंटेन कर रहा है। The relationship between the container and the contained object is called aggregate, aggregation. तो जो रिलेशनशिप है दो ऑब्जेक्ट्स के दरमियान, एक वो ऑब्जेक्ट जो दूसरे को कंटेन कर रहा है और जिसको कंटेन किया जा रहा है, इन दोनों के दरमियान जो रिलेशनशिप है उस रिलेशनशिप का नाम है एग्रीगेशन। हम एग्जाम्पल में देखते हैं इसे। Aggregation is represented by a line with unfilled diamond head. तो जो दो एंटिटीज़ के दरमियान जो लाइन आप ड्रॉ करते हैं रिलेशनशिप को शो करने के लिए, उसके एंड पे डायमंड हेड आता है और डायमंड हेड एग्रीगेट ऑब्जेक्ट के अंदर आता है और एग्रीगेट ऑब्जेक्ट की साइड पर आता है। लेकिन फ़र्क ये है कि ये अनफिल्ड होता है या हॉलो होता है, ये अंदर से खाली होता है, फिल्ड नहीं होता। तो कंपोजिशन में यही डायमंड फिल्ड होता है जो कि इस चीज़ को शो कर रहा होता है कि कंटेनमेंट बहुत स्ट्रॉन्ग है या दो ऑब्जेक्ट्स एक दूसरे के बगैर सर्वाइव नहीं कर सकते। लेकिन अनफिल्ड होने का मतलब ये है कि दो ऑब्जेक्ट्स एक दूसरे के बगैर सर्वाइव कर सकते हैं, यहाँ डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा नहीं है एक दूसरे पे। एग्जाम्पल आपके सामने है रूम, और यहाँ पर आप देख सकते हैं हॉलो डायमंड को। हॉलो डायमंड जो है वो आपको नज़र आ रहा है कि ये, और इस जगह पर आप देख सकते हैं कि एक रूम में एक टेबल है, लेकिन अगर ये टेबल ना भी हो तो रूम एग्जिस्ट करता है। एक रूम में एक बेड है, ये एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं और एक रूम में हो भी सकते हैं और एक रूम में नहीं भी हो सकते। तो इसका मतलब ये कतई तौर पर रूम और बेड के आपस में कोई डिपेंडेंसी नहीं है। इसी तरह रूम में चेयर भी है, लेकिन डायमंड फिर अगेन हॉलो है। It means कि हमारी अप्रोच ये बता रही है कि इसमें आपस में कोई डिपेंडेंसी नहीं है। बिल्कुल इसी तरह से रूम में कबर्ड भी है, और ये कबर्ड भी जो है ये इसकी वीकनेस या वीक रिलेशनशिप को ही शो कर रही है कि वो डायमंड हमने हॉलो रखा है कि एक रूम में अगर कबर्ड नहीं भी है तो फिर भी हम उस रूम को रूम ही कहेंगे, और किसी रूम में अगर कबर्ड है तब भी वो रूम रूम ही कहलाएगा। फर्दर एक और एग्जांपल है गार्डन और प्लांट। एक गार्डन में बहुत सारे प्लांट्स हो सकते हैं। ये एसोसिएशन हमें नज़र आ रही है with respect to objects, but साथ ही साथ ये एग्रीगेशन भी है टुवर्ड्स गार्डन कि गार्डन जो है वो बहुत सारे प्लांट्स को अपने अंदर कंटेन कर रहा है या कर सकता है।
लेकिन ऐसे, ऐसा भी कोई गार्डन हो सकता है जिसमें प्लांट्स ना हों, तो उसे भी हम गार्डन ही कहेंगे, या एक प्लांट जो है वो किसी भी गार्डन का हिस्सा हो सकता है। तो ये, ये भी एग्जांपल जो है ये एग्रीगेशन को ही रिप्रेजेंट करती है, यानी दोनों एंटिटीज़ आपस में बहरहाल रिलेट कर रही हैं लेकिन एक दूसरे पे डिपेंडेंट नहीं है। फर्दर एग्रीगेशन इज़ वीक, वही बात जो हम पिछली स्लाइड पे हम एग्जांपल से देख रहे थे, अब उसको हम कंक्लूड करते हैं कि aggregation is a weak relationship because aggregate object is not part of the container. तो ये क्यों ये वीक है कि ये जैसे हम कंपोजिशन में हम बात कर रहे थे कि एक पर्सन के अंदर ब्रेन एनक्लोज्ड है, तो इसका मतलब पर्सन की बाउंड्री के अंदर दूसरा ऑब्जेक्ट एग्जिस्ट कर रहा है। तो यहाँ पर एग्री एग्रीगेशन में एक ऑब्जेक्ट के अंदर दूसरा ऑब्जेक्ट फिजिकली एग्जिस्ट नहीं कर रहा, यहाँ पर दोनों ऑब्जेक्ट्स सेपरेटली एग्जिस्ट कर रहे हैं अपनी अपनी मेमोरी स्पेस में। तो इसलिए इन दोनों में रिलेशनशिप एग्जिस्ट कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता, तो इसलिए ये एक दूसरे पर डिपेंडेंट नहीं है। Aggregate object can exist independently, यही बात हम कर रहे थे कि ये दोनों ऑब्जेक्ट्स जो हैं इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकते हैं। Example, furniture is not a intrinsic part of a room. जैसे हमने पिछली एग्जांपल में देखा कि एक रूम जो है वो फर्नीचर के बगैर भी रूम ही है, या furniture can be shifted to another room and so can exist independent of a particular room. और फर्नीचर जो है वो अगर रूम से मूव भी कर दिया जाए तो रूम एग्जिस्ट करेगा और रूम और फर्नीचर भी एग्जिस्ट करेगा, फर्नीचर दूसरे रूम का हिस्सा बन जाएगा। तो यहाँ पर फर्दर हम देखते हैं एक और example, a plant is not an intrinsic part of a garden. तो प्लांट जो है वो गार्डन का हिस्सा नहीं भी हो सकता है, ऐसे बहुत सारे गार्डन्स हो सकते हैं जहाँ पर प्लांट एग्जिस्ट ना करते हों। It can be planted in some other garden, कोई प्लांट जो है एक गार्डन से निकाल के दूसरे में रखा जाए तो इसका मतलब प्लांट इवन देन भी एग्जिस्ट करेगा और नई जगह पे जाने के बाद प्लांट भी एग्जिस्ट करेगा। सो इंडिपेंडेंस की फीलिंग आपको यहाँ पर रखनी होगी। और एग्रीगेशन और कंपोजिशन में वाहिद ये फ़र्क है कि कंपोजिशन दो रिलेशनशिप में डिपेंडेंसी क्रिएट करता है या दो एंटिटीज़ के दरमियान स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप बताता है कि ये दोनों एंटिटीज़ एक दूसरे के बगैर इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं कर सकती। जबकि एग्रीगेशन जो है यही बात उलट वे में कहता है कि एग्रीगेशन ये कहता है कि दो एंटिटीज़ एक दूसरे के बगैर इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकती हैं।